हेलो फ्रेंड्स, Denil Classes में आपका स्वागत है। दोस्तों, राजस्थान जीके के टॉप 20 कंफ्यूजिंग क्वेश्चन आज हम देखने वाले हैं। ये वो प्रश्न है जो सीधे सीधे एग्जाम में पूछे जाते हैं। हम आते हुए भी इनको गलत करके आते हैं, सही तरीके से क्वेश्चन नहीं पढ़ते या इस तरह के क्वेश्चन हमारे पढ़े हुए नहीं होते हैं, इसलिए सीधे सीधे गलत हो जाते हैं। ये वो प्रश्न हैं जो आपसे सीधे सीधे एग्जाम में पूछे जाएंगे। इसी तरह के क्वेश्चन आप Denil Classes की ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड करो, वहाँ पे आपको संपूर्ण राजस्थान जीके की टेस्ट सीरीज मिलेगी। संपूर्ण राजस्थान जीके की टेस्ट सीरीज आप परचेज करके वहाँ पे डेली टेस्ट दे सकते हैं। हर सुबह नौ बजे टेस्ट होता है, साथ ही आपको पीडीएफ भी मिलती है। राजस्थान जीके, संपूर्ण राजस्थान जीके आएगा, हिस्ट्री, ज्योग्राफी सारे टॉपिक वहाँ पर आ जाएंगे, आप टेस्ट दे सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन आज हम देख लेते हैं। पहला प्रश्न है, तुलजा भवानी मंदिर जो कि चित्तौड़गढ़ में स्थित है, उसका निर्माण किसने करवाया? तुलजा भवानी मंदिर कहाँ है? चित्तौड़गढ़ में है। निर्माण किसने करवाया? इस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं और हम गलत करके आ जाते हैं। इसीलिए मैं आपको इस तरह के क्वेश्चन करवाता हूं ताकि जब एग्जाम में पूछे जाएं आपके सही हों, आप कहीं नहीं अटको। इस मंदिर का निर्माण दासी पुत्र बनवीर ने करवाया था। नब्बे परसेंट तक लोगों ने इसका उत्तर गलत दिया है। तो आप देख लो आप किस तरह से तैयारी कर रहे हो। जब तक अच्छे से तैयारी नहीं करोगे सिलेक्शन नहीं होगा। सिलेक्शन के लिए आपको अपना बेस्ट देना ही पड़ेगा, हंड्रेड परसेंट देना ही पड़ेगा। दासी पुत्र बनवीर ने चित्तौड़गढ़ दुर्ग में तुलजा भवानी मंदिर का निर्माण करवाया था, ध्यान रखना है। अगला प्रश्न है, राजस्थान का ताजमहल किसे कहा जाता है? राजस्थान का ताजमहल कह दो या मारवाड़ का ताजमहल कह दो, किसे कहा जाता है? अब कुछ लोग इसका आंसर किराड़ू देंगे। किराड़ू जो मंदिर है वो बाड़मेर में है, उन्हें हम राजस्थान का खजुराहो कहते हैं। मैं बात कर रहा हूँ राजस्थान के ताजमहल की। राजस्थान का ताजमहल जसवंत थड़ा कहलाता है। जसवंत थड़ा कहाँ है? जोधपुर में स्थित है, आपको ध्यान रखना है। उत्तर स हो जाएगा जसवंत थड़ा। अगला है, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति की शुरुआत भारत में कहाँ से हुई? पहले अच्छे से पढ़ लो क्वेश्चन, उसके बाद में आंसर दो, नहीं तो लगभग सारे गलत ही आंसर दोगे। पूछा यह गया है कि अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति की शुरुआत भारत में कहाँ से हुई? राजस्थान में नहीं पूछा आपसे, भारत में पूछा गया है। भारत में अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति की शुरुआत मेरठ से हुई थी। मेरठ यूपी से क्रांति की शुरुआत हुई थी। दस मई अठारह सौ सत्तावन को मेरठ से क्रांति की शुरुआत हुई थी। राजस्थान में बात करें तो अट्ठाईस मई अठारह सौ सत्तावन को नसीराबाद से क्रांति की शुरुआत हुई थी। राजस्थान का एकीकरण बहुत अच्छे से करवा चुका हूं मैं आपको, मात्र दस मिनट में सारा सब कुछ मैंने आपको करवा दिया था, नहीं देखा तो वहां से देख लेना। तो इसका उत्तर हो जाएगा मेरठ, उत्तर ब हो जाएगा। अगला, अगला है, अबुल फजल ने किस दुर्ग के बारे में कहा है कि अन्य सब दुर्ग नंगे हैं जबकि यह दुर्ग बख्तरबंद है? अबुल फजल ने किस दुर्ग के बारे में ये लाइन कही है, आपको बताना है।
तो ये लाइन रणथंभौर दुर्ग के बारे में कही गई है, रणथंभौर दुर्ग के बारे में कहा गया है। राजस्थान का प्रथम शाखा 1301 ईस्वी में जो हुआ था वो रणथंभौर में ही हुआ था। तो अबुल फजल ने क्या कहा है? अन्य सब दुर्ग नंगे हैं जबकि यह दुर्ग बख्तर बंद है। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है। अमीर खुसरो ने भी एक बात कही थी कि सोने के दो दानों के बदले चावल का एक दाना भी नसीब नहीं हो रहा था। ये लाइन किसकी है? अमीर खुसरो की है। एक लाइन और कही थी, आज कुफ्र का गढ़ इस्लाम का घर हो गया। ये भी अमीर खुसरो ने कही थी। दोनों लाइन आपको ध्यान रखनी है। तो इसका उत्तर हो जाएगा फोर्थ, रणथंभौर दुर्ग। अगला है, एकलिंग जी के मंदिर को वर्तमान स्वरूप किसने दिया? ये प्रश्न भी पूछा था, लगभग सभी ने इसका उत्तर भी गलत दिया। पूछा क्या है, एकलिंग जी के मंदिर को वर्तमान स्वरूप किसने दिया? तीन क्वेश्चन यहाँ पे हमारे पास बनते हैं। पहला, एकलिंग जी का मंदिर कहाँ है? कैलाशपुरी गांव नागदा उदयपुर में एकलिंग जी का मंदिर है जिसका निर्माण बप्पा रावल ने करवाया। मोकल ने क्या करवाया? एकलिंग जी के मंदिर के चारों तरफ परकोटे का निर्माण करवाया। उसके बाद में है इसका वर्तमान स्वरूप किसने दिया? तो महाराणा रायमल ने इसका वर्तमान स्वरूप दिया था। मेवाड़ के महाराणा रायमल ने इसका वर्तमान स्वरूप दिया था। उत्तर हो जाएगा स रायमल। काफ़ी लोगों ने इसका उत्तर गलत दिया है, अच्छे से पढ़ो, अच्छे से करो इन क्वेश्चन को। अगला है, साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश तथा सत्तर डिग्री पूर्वी देशांतर रेखाएं राजस्थान के निम्न में से क्रमशः किन जिलों से होकर गुजरती हैं? साढ़े तेईस डिग्री और सत्तर डिग्री की बात हो रही है, तो साढ़े तेईस डिग्री तो यहाँ पर उत्तरी अक्षांश है, सत्तर डिग्री यहाँ पर पूर्वी देशांतर है। अगर आपको उत्तरी अक्षांश, राजस्थान की अक्षांश रेखा अच्छे से आती है तो इसका उत्तर दे दोगे। राजस्थान की बात करें तो तेईस डिग्री तीन मिनट उत्तरी अक्षांश से तीस डिग्री बारह मिनट उत्तरी अक्षांश पर है, उनहत्तर डिग्री तीस मिनट से अठहत्तर डिग्री सत्रह मिनट पूर्वी देशांतर पर है। तो तेईस डिग्री नीचे नीचे आएगा, कहाँ पर आएगा? बांसवाड़ा में आएगा। फिर उधर हम बात करें तो जैसलमेर का क्षेत्रफल बहुत ज़्यादा है। राजस्थान का सबसे बड़ा जिला क्षेत्रफल की दृष्टि से जैसलमेर ही है, जिसका क्षेत्रफल अड़तीस हज़ार चार सौ एक वर्ग किलोमीटर है। हम बात कर रहे हैं सत्तर डिग्री पूर्वी देशांतर पर, उनहत्तर डिग्री से जैसलमेर शुरू होता है, उनहत्तर सत्तर इकहत्तर इस तरह से जैसलमेर ही चलेगा। क्षेत्रफल काफ़ी बड़ा है, तो सत्तर डिग्री की भी हम बात करेंगे तो जैसलमेर आएगा। तो नीचे नीचे बांसवाड़ा, पूर्वी की बात करेंगे तो जैसलमेर, उत्तर हो जाएगा ए बांसवाड़ा जैसलमेर।
अगला है, राजस्थान में प्रवेश करने वाले पश्चिमी विक्षोभों की उत्पत्ति कौन से क्षेत्र से होती है? शीतकाल में राजस्थान में वर्षा होती है, पश्चिमी विक्षोभों से वर्षा होती है। राजस्थान में जो शीतकाल में वर्षा होती है उसे हम मावठ कहते हैं, जो रबी की फसल के लिए बहुत अच्छी रहती है। रबी की फसल की हम बात करें तो गेहूं, जौ, चना, सरसों, ये सारी रबी की फसल हैं। अब ये पूछा गया है कि जो पश्चिमी विक्षोभ है इसकी उत्पत्ति कहाँ से होती है, ये आपको बताना है। तो इसकी उत्पत्ति भूमध्य सागर से होती है, भूमध्य सागर से इसकी उत्पत्ति होती है। उत्तर डी हो जाएगा। अगला है, राजस्थान में सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान है। आपको बताना है राजस्थान में सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान कौन सा है। पहले आप कर लो, उत्तर गलत कर लो इसका, उसके बाद में मैं बताता हूँ आपको, क्योंकि लगभग तो उत्तर गलत ही करेंगे इसका। पूछा क्या गया है वो पढ़ो, उसके बाद में आंसर दो। राजस्थान में सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान कौन सा है, जिला नहीं पूछा आपसे। तो हम स्थान की बात करेंगे तो माउंट आबू है। माउंट आबू कहाँ है? सिरोही में है। अगर आपसे जिला पूछे तो जिला झालावाड़ होगा। जो पूछा है उसके अकॉर्डिंग आंसर करना है। तो इसका उत्तर माउंट आबू हो जाएगा, उत्तर ब होगा, ए नहीं होगा। ए कब होगा? जब आपसे पूछेगा राजस्थान में सर्वाधिक वर्षा वाला जिला कौन सा है, तब ए करना है हमको। अगला है, निम्न में से किस स्थान पर हुए कृषकों के नृशंस हत्याकांड को महात्मा गांधी ने जलियांवाला बाग हत्याकांड से भी बढ़कर बताया है? महात्मा गांधी ने अपने न्यूज़पेपर यंग इंडिया में जलियांवाला बाग हत्याकांड से भी विभत्स बताया था, उससे भी भयंकर बताया था। किसको बताया था? तो इसका उत्तर नीमूचना हत्याकांड होगा। नीमूचना हत्याकांड इसका उत्तर होगा। काफ़ी लोग सोच रहे हैं कि मानगढ़ हत्याकांड होगा। मानगढ़ हत्याकांड को राजस्थान का जलियांवाला बाग हत्याकांड कहा जाता है। जो गोविंद गिरी के नेतृत्व में जो आंदोलन हुआ था उसकी हम बात कर रहे हैं। आपसे पूछे राजस्थान का जलियांवाला बाग हत्याकांड किसे कहते हैं, तो मानगढ़ हत्याकांड को कहते हैं। अगर आपसे पूछे महात्मा गांधी ने यंग इंडिया में किसे बताया, तब आपको नीमूचना हत्याकांड करना है। तो ये आपको ध्यान रखना है। अगला है, मेवाड़ का खजुराहो किस मंदिर को कहा जाता है? मेवाड़ का खजुराहो किस मंदिर को कहा जाता है? सारे ऑप्शन देखना, अच्छे से आंसर करना। पहला है किराड़ू मंदिर। किराड़ू मंदिर को राजस्थान का खजुराहो कहा जाता है। किराड़ू मंदिर कहाँ है? बाड़मेर में। इन्हें हम राजस्थान का खजुराहो कहते हैं। अगला है मातृकुंडिया। मातृकुंडिया क्या कहलाता है? मेवाड़ का हरिद्वार कहलाता है। रश्मि परगना चित्तौड़गढ़ में मातृकुंडिया जो है वो मेवाड़ का हरिद्वार कहलाता है। अगला है अंबिका माता मंदिर। जगत गांव में अंबिका माता का मंदिर है, वो मेवाड़ का खजुराहो कहलाता है। तो इसका उत्तर स होगा, अंबिका माता मंदिर मेवाड़ का खजुराहो कहलाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान रखना है।
अगला प्रश्न है, एक मुट्ठी भर बाजरे के लिए मैं हिंदुस्तान की बादशाहत खो देता, यह कथन किसका है? एक मुट्ठी भर बाजरे के लिए मैं हिंदुस्तान की बादशाहत खो देता। घटना है 5 जनवरी 1544, गिरी सुमेर का युद्ध जेतारण पाली में होता है। मालदेव के सेनापति हैं जेता और कूपा और उनके सामने है शेरशाह सूरी। इनके मध्य ये युद्ध होता है। शेरशाह सूरी जो भारत पर शासन कर चुका था, बड़ी कठिनाई से, बड़ी मुश्किल से ये युद्ध जीत पाता है। तो इस युद्ध में विजित होने के बाद में शेरशाह सूरी कहता है कि एक मुट्ठी भर बाजरे के लिए मैं हिंदुस्तान की बादशाहत खो देता। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है। गिरी सुमेर का युद्ध 5 जनवरी 1544, जेतारण पाली। तो इसका उत्तर हो जाएगा शेरशाह सूरी, आपको ध्यान रखना है। अगला है जयगढ़ दुर्ग की नींव किसने रखी? अभी थोड़ी देर पहले मैंने यूट्यूब पे प्रश्न पूछा था कि जयगढ़ दुर्ग की नींव किसने रखी। जयगढ़ दुर्ग कहाँ है? जयपुर में स्थित है। इसकी नींव किसने रखी? इसका उत्तर होगा मानसिंह। मानसिंह प्रथम ने नींव रखी थी। इसका लगभग जो निर्माण कार्य पूर्ण करवाया था वो मिर्जा राजा जयसिंह ने करवाया था। मिर्जा राजा जयसिंह के नाम पर ही इसका जयगढ़ दुर्ग नाम पड़ा है। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है। मिर्जा राजा जयसिंह हैं, उन्हीं के नाम पर इसका नाम जयगढ़ दुर्ग पड़ा है। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है। जयगढ़ दुर्ग को चिले का टीला भी कहते हैं। जयगढ़ दुर्ग जो जयपुर में है उसे चिले का टीला भी कहते हैं। और इसका जो निर्माण कार्य जो पूरा करवाया था, कंप्लीट करवाया था, वो सवाई जयसिंह ने करवाया था। तीनों चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं, ध्यान रखनी है। लगभग सभी ने इसका उत्तर गलत दिया है। आप यहाँ गलती कर लो, एग्जाम में कोई गलती नहीं करनी है। एग्जाम में हमें एकदम परफेक्ट होना है। अगला है ललित विग्रह राज किसकी रचना है? ललित विग्रह राज किसकी रचना है? सारे ऑप्शन देखेंगे, उसके बाद में आंसर देंगे। पहला है विग्रह राज चतुर्थ। विग्रह राज चतुर्थ ने संस्कृत में हरिकेली नाटक की रचना की थी। विग्रह राज चतुर्थ के काल को चौहानों का स्वर्ण युग या स्वर्ण काल कहा जाता है। जब आपसे एग्जाम में पूछे कि चौहानों का स्वर्ण काल किसे कहा जाता है, पृथ्वीराज चौहान आंसर नहीं करना है। विग्रह राज चतुर्थ के काल को चौहानों का स्वर्ण युग कहा जाता है। विग्रह राज चतुर्थ ने संस्कृत में हरिकेली नाटक की रचना की थी। अगला है सोमदेव। सोमदेव इनके दरबारी कवि थे जिन्होंने ललित विग्रह राज लिखा था। सोमदेव दरबारी कवि हैं, उन्होंने ललित विग्रहराज की रचना की थी। अगला है नरपति नालय। नरपति नालय ने बिसलदेव रासो की रचना की थी। आपसे पूछे बिसलदेव रासो किसकी रचना है, तो नरपति नालय की रचना है। उत्तर इसका ब हो जाएगा सोमदेव, जिसने ललित विग्रहराज लिखी थी।
अगला है, आदिवासियों का मसीहा नाम से किसे जाना जाता है? आदिवासियों का मसीहा हम किसे कहते हैं? उन्हें हम बावजी भी कहते हैं। हम बात कर रहे हैं मोतीलाल तेजावत की। मोतीलाल तेजावत इसका आंसर होगा। इन्हें मेवाड़ का गांधी भी कहा जाता है। मेवाड़ का गांधी, आदिवासियों का मसीहा, बावजी आदि नामों से इसे जाना जाता है। अगला है गोकुल भाई भट्ट। अगला ऑप्शन गोकुल भाई भट्ट है। गोकुल भाई भट्ट को राजस्थान का गांधी कहा जाता है। आपसे पूछे राजस्थान का गांधी कहलाता है गोकुल भाई भट्ट। इसमें एक ऑप्शन है प्यारे लाल गुप्ता। प्यारे लाल गुप्ता को हम चिड़ावा का गांधी कहते हैं। प्यारे लाल गुप्ता चिड़ावा का गांधी। एक ऑप्शन है भोगीलाल पांड्या। भोगीलाल पांड्या वागड़ के गांधी कहलाते हैं। भोगीलाल पांड्या को हम वागड़ के गांधी कहते हैं। जमुनालाल बजाज को क्या कहते हैं? गांधी जी का पांचवा पुत्र जमुनालाल बजाज कहलाता है। तो ये सारे ही आपको ध्यान रखने हैं। इसका उत्तर ए हो जाएगा मोतीलाल तेजावत। अगला है राजपूताने का अबुल फजल किसे कहा जाता है? राजपूताने का अबुल फजल हम किसे कहते हैं? कर्नल जेम्स टोड इसका आंसर नहीं होगा। मुंशी देवी प्रसाद ने मुहणोत नैणसी को राजघराने का अबुल फजल कहा था। तो मुहणोत नैणसी राजघराने के अबुल फजल कहलाएंगे या राजपूताना के अबुल फजल कहलाएंगे। सबसे पहले किसने कहा था? मुंशी देवी प्रसाद ने कहा था। उत्तर हो जाएगा डी मुहणोत नैणसी। अगला है कुमथाना दुर्ग या अणखिला किला के नाम से किसे जाना जाता है? कुमथाना दुर्ग या अणखिला किला किसे हम कहते हैं? तो हम सिवाना दुर्ग को कहते हैं। सिवाना दुर्ग कहाँ है? बाड़मेर में है। हल्द्वेश्वर की पहाड़ी पर यह स्थित है। मारवाड़ के शासकों की शरणस्थली भी ये कहलाता है। जालोर दुर्ग की कुंजी भी कहलाता है। सिवाना दुर्ग बाड़मेर जालोर दुर्ग की कुंजी भी कहलाता है। ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। उत्तर डी हो जाएगा इसका। अगला है राजस्थान के लिए सर्वप्रथम राजपुताना शब्द का प्रयोग किसने किया? राजपुताना शब्द का प्रयोग किसने किया? क्या कर्नल जेम्स टोड ने किया था? कर्नल जेम्स टोड ने तो राजस्थान, रायथान, रजवाड़ा इन शब्दों का प्रयोग किया था। अगर आपसे पूछे राजस्थान का किसने किया तो कर्नल जेम्स टोड। राजस्थान, रायथान, रजवाड़ा इनका कर्नल जेम्स टोड ने किया था। बात हो रही है राजपुताना की, तो सर्वप्रथम राजपुताना शब्द का प्रयोग जॉर्ज थॉमस ने किया था, 1800 ईस्वी में किया था। हमें पता कैसे लगा? 1805 ईस्वी में विलियम फ्रैंकलिन की एक बुक आती है, the military memoirs of mister George Thomas, उससे हमें इस बारे में पता लगता है। तो ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं, आपको ध्यान रखनी है। उत्तर हो जाएगा जॉर्ज थॉमस।
अगला है, वीर दुर्गादास राठौड़ को किसने राठौड़ों का यूलिसेस कहा? वीर दुर्गादास राठौड़ कहाँ के हैं? मारवाड़ के। इनको राठौड़ों का यूलिसेस किसने कहा था? तो कर्नल जेम्स टोड ने इन्हें राठौड़ों का यूलिसेस कहा था। कर्नल जेम्स टोड ने राठौड़ों का यूलिसेस कहा था, आपको ध्यान रखना है। अगला प्रश्न है, धौलपुर की स्थापना कब हुई? धौलपुर की स्थापना कब हुई थी? एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन राजस्थान का एकीकरण पूर्ण हुआ था, तब राजस्थान में कुल 26 जिले थे। सत्ताईसवां जिला धौलपुर बनता है। 15 अप्रैल उन्नीस सौ बयासी को सत्ताईसवां जिला धौलपुर बना, तो इसका आंसर हो जाएगा 15 अप्रैल उन्नीस सौ बयासी। 10 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यानवे बारह दौसा राजसमंद, उसके बाद में हनुमानगढ़, करौली और प्रतापगढ़ बने थे। हनुमानगढ़ 12 जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे, करौली 19 जुलाई उन्नीस सौ सत्तानवे और प्रतापगढ़ अंतिम जिला बना था जो 26 जनवरी 2008 को बना था। अंतिम प्रश्न है हमारे पास, राजस्थान शब्द का प्राचीनतम उल्लेख बसंतगढ़ शिलालेख सिरोही में मिलता है, तो राजस्थान के लिए क्या नाम प्रयुक्त हुआ था? बसंतगढ़ शिलालेख सिरोही में राजस्थान का क्या नाम प्रयोग हुआ था? बसंतगढ़ शिलालेख सिरोही 625 ईस्वी का है। विक्रम संवत की बात करेंगे तो छह सौ बयासी हो जाएगा। ईस्वी में हम सत्तावन ऐड करेंगे तो विक्रम संवत आ जाएगा। तो राजस्थान का नाम यहाँ पे राजस्थानिया द्वितीय मिला था। राजस्थानिया द्वितीय राजस्थान के लिए प्रयोग हुआ था, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है। तो ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जो बार बार रिपीटेड हैं, बार बार पूछे गए हैं, अच्छे से तैयार करने हैं। एक्स्ट्रा फैक्ट बताए हैं उनको भी अच्छे से तैयार करना है। वीडियो लाइक करें, वीडियो शेयर करें। अगर आप चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करके रखना, बेल आइकन को भी प्रेस करके रखना, कोई भी न्यू अपडेट आए वो आपको मिलती रहेगी। Thank you.